हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techno GF YouTube channel में। सो गाइज, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि आप Dream11 खेलते हैं तो Dream11 में जो भी डेथ बॉलर होता है दोस्तों उसको हम कैसे पता करेंगे, ताकि कौन सा बॉलर दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा, ये सारी जानकारी हम दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले अभी मैं क्या करूंगा, अपना Dream11 application को ओपन कर लेता हूं। तो गाइज यहाँ पर मेरा Dream11 application जो है वो ओपन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप कोई भी मैच लगाते हो Dream11 में तो उस मैच का जो बॉलर है आप कैसे पता करोगे कि डेथ ओवर में कौन सा बॉलर बॉलिंग करेगा। तो ऐसे फ़ायदा भी होता है दोस्तों, डेथ ओवर में बॉलिंग जो भी बॉलर करेगा उस बॉलर को कैप्टन अगर वाइस कैप्टन आप बनाते हैं तो वो बॉलर काफ़ी ज़्यादा विकेट भी ले जाता है दोस्तों, और डेथ ओवर में ही ज़्यादातर विकेट लेने की संभावना रहता है। तो ऐसे में अगर आप उसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हैं तो आपको जीतने की संभावना ज़्यादा रहता है। तो चलिए हम जानते हैं कि कैसे आप डेथ ओवर बॉलिंग को पता करेंगे। तो गाइस सबसे पहले आप ये जानिए कि डेथ ओवर होता क्या है, ठीक है। उसके बाद आपको बताएंगे कि कैसे हम पहचानेंगे कि डेथ ओवर कौन सा बॉलर डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा, ठीक है। तो यार देखो, जो भी टीम पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करती है दोस्तों, बॉलिंग करती है, और जो भी बॉलर सबसे लास्ट में बॉलिंग करता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं डेथ ओवर। डेथ ओवर का मतलब हुआ जो सबसे लास्ट में 2 से 4 ओवर रहते हैं दोस्तों, वही डेथ ओवर कहलाता है, ठीक है। तो यही हुआ डेथ ओवर, ठीक है। और अब हम पता करते हैं कि कौन सा बॉलर डेथ ओवर में ज़्यादातर बॉलिंग करता है। तो यार अब देखो, अब मेरा यहाँ पर थॉट है दोस्तों कि 80% जो चांस होता है डेथ ओवर में बॉलिंग करने का वो फास्टर बॉलिंग करता है 80%। बाकी का जो 20% होता है दोस्तों वो स्पिनर बॉलिंग करता है डेथ ओवर में। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि दोस्तों अभी तक का रिकॉर्ड है जितने भी फास्टर बॉलर है वो डेथ ओवर में ही बॉलिंग करता है। जैसे मैं बोलता हूँ आपको दोस्तों, दीपक चहर को ले लीजिए, ये एक फास्ट बॉलर है और हमेशा डेथ ओवर में बॉलिंग करता है। जसप्रीत बुमराह को ले लीजिए, ये भी हमेशा डेथ ओवर में बॉलिंग करता है। ट्रेंट बोल्ट को ले लीजिए, ये भी हमेशा दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करता है। ऑस्ट्रेलिया का एंड्रयू टाई, ये भी दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करता है, ठीक है। मिचेल स्टार्क, ये भी हमेशा डेथ ओवर में बॉलिंग करता है। तो मैंने जितने का भी नाम लिया दोस्तों, ये सारे स्ट्राइकर बॉलर हैं दोस्तों, और ये सारे डेथ ओवर में भी बॉलिंग करते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि जो बॉलर डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा वो पहले बॉलिंग नहीं करेगा, नहीं दोस्तों ऐसा नहीं है। जो भी बॉलर फर्स्ट ओवर बॉलिंग करेगा, मतलब खेल शुरू हुआ और ओपनिंग बॉलर आता है, वो बॉलर पहले 2 ओवर करेगा, खास करके फास्टर, ठीक है, वो 2 ओवर बॉलिंग करेगा दोस्तों। अगर 2 ओवर में उसको विकेट नहीं मिला तो उसके बाद वो डायरेक्ट उससे डेथ ओवर में बॉलिंग कराया जाता है। ये आप रिकॉर्ड देख लीजिए दोस्तों अब तक का जितने भी मैच हुआ है। तो चलिए अब मैं बात करता हूं दोस्तों, यहाँ पर जो लाइन आउट हो चुका है KFC Big Bash League T20 का, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों और इस पर मैं देखता हूं कि कौन सा बॉलर है जो डेथ ओवर में अभी बॉलिंग करेगा, ये मैं देखना चाहता हूं, ठीक है। तो सपोज मैं यहां पर बॉलिंग में आ जाता हूं, ठीक है, और किसी एक टीम को पहले यहां पर सिलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है। तो चलिए मैंने ये ले लिया, ठीक है, थंडर का जो टीम है ये मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है। अब इसमें हमको देखना है कि फास्ट बॉलर कौन सा है दोस्तों। तो आप देखिए एस महमूद, यहाँ पर दोस्तों देखिए ये एक फास्ट बॉलर है।
हो सकता है कि ये बॉलर आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करे, ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा स्टेट अच्छा है इसका और विकेट भी दोस्तों अच्छा ये लेता है, ठीक है। तो ये फर्स्ट में 2 ओवर करेगा और उसके बाद इसको रोक दिया जाता है डेथ ओवर में बॉलिंग करने के लिए, क्योंकि दोस्तों लास्ट में जो 4 ओवर है वही इंपॉर्टेंट होता है और कोई भी बॉलर लगातार 2 ओवर नहीं कर सकता है। पहले एक ओवर करेगा, उसके बाद फिर दूसरे बॉलर को देगा एक ओवर, उसके बाद फिर इसको कंटिन्यू लगाया जाता है, ठीक है। तो वो 2 ओवर तो करेगा ही करेगा दोस्तों डेथ ओवर में। तो मेरे कहने का मतलब फाइनली मैं यही आपको बोलना चाहता हूं कि जो भी बॉलर ओपनिंग और दोस्तों फास्टर बॉलर है और ओपनिंग में बॉलिंग आता है, वही बॉलर आपको शुरू में 2 ओवर करेगा और वही बॉलर लास्ट में भी 2 ओवर डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा। ये रिकॉर्ड है दोस्तों। तो हम पता कैसे करेंगे कि फास्टर करेगा या स्पिनर डेथ ओवर में बॉलिंग? तो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों पिच रिपोर्ट। अगर मैं दोस्तों यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो देखिए यहाँ पर जो पिच रिपोर्ट है वो ज़्यादातर देखिए बैटिंग पिच 20% है, बैलेंस पिच 80% है और यहाँ पर जो पेसर है दोस्तों वो 56% है और स्पिनर का 44% है। तो मैं यहाँ पर बोलूँगा दोस्तों टोटली यहाँ पर बॉलिंग पिच है और बॉलिंग पिच में पेसर 56 है और 44 स्पिनर है। मुझे लगता है दोस्तों यहाँ पर भी पेसर जो है वो कर सकता है डेथ ओवर में बॉलिंग और संभावना दोस्तों 20% यहाँ पर स्पिनर का भी है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि IPL में जो दिल्ली कैपिटल और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच जो आपको मैच हुआ था याद होगा, उसमें जो लास्ट ओवर में बॉलिंग किया था वो अश्विन किया था दोस्तों, याद है आपको। और वहाँ पर 3 विकेट उन्होंने चटकाया था और लास्ट ओवर में जब दोस्तों 6 रन बचा था लास्ट बॉल में जीतने के लिए, तो वहाँ पर एक बैट्समैन ने 6 मारकर फाइनल में पहुँचाया था दोस्तों और मैच जीत गया था, ठीक है। कोलकाता नाइट राइडर्स फाइनल में पहुँची थी, आपको याद होगा। तो वहाँ पर मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि स्पिनर डेथ ओवर में बॉलिंग किया था दोस्तों, वो भी अश्विन, आपको याद होगा दोस्तों, ठीक है। राहुल त्रिपाठी ने लास्ट बॉल पर जो है 6 रन मार के जिताया था, आपको याद होगा। तो यहाँ पर देखो यार कोई गारंटी नहीं है, आप सबसे पहले यहाँ पर पिच रिपोर्ट देख लो। अगर पिच पेसर के पक्ष में है तो समझ लो कि पेसर है जो आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करके देगा, ठीक है। अगर पिच रिपोर्ट स्पिनर के पक्ष में जाता है तो मैं गारंटी लेता हूं कि कोई ना कोई स्पिनर को डेथ ओवर में बॉलिंग करवाएगा। लेकिन दोस्तों बहुत ही कम चांस होता है स्पिनर को डेथ ओवर में बॉलिंग करवाना, ज़्यादातर यहां पर पेसर ही डेथ ओवर में बॉलिंग करता है दोस्तों। तो आप यहां पे दोस्तों देख लीजिए कि कितना बॉलर है, ठीक है। मैं यहाँ देखिए एम हसनैन है दोस्तों। अब ये इसको देखना है कि ये फास्टर है या स्पिनर है। अगर ये स्पिनर है तो इसका कम चांस है दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करने का, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं और सब बॉलर की बात करूँ तो देखो यहाँ पर एस महमूद है, ये 100% हमको लगता है डेथ ओवर में बॉलिंग कर सकता है दोस्तों, ठीक है। और उसके बाद जी संधू है, यहाँ पर देख लीजिए, तो ये भी फास्टर है, ये भी कर सकता है डेथ ओवर में बॉलिंग। लेकिन दोस्तों इसका स्टेट्स कुछ अच्छा नहीं है तो हो सकता है इसको नहीं भी दे, ठीक है। उससे अच्छा यहाँ पर देखिए सी ग्रीन है, ये दोस्तों स्पिनर है, लेकिन हमको नहीं लगता है कि ये डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा, संभावना बहुत कम है, ठीक है। तो आपको फाइनली मैं यही बताऊँगा दोस्तों कि आप ज़्यादातर बॉलर पर ध्यान दीजिए, वो भी फास्ट बॉलर पे, ठीक है, जो कि डेथ ओवर में बॉलिंग करे और आपको विकेट निकाल करके दे। और ज़्यादातर 80% चांस रहता है दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करने का वो है फास्टर का, आप रिकॉर्ड देख सकते हैं। तो ये कंफर्म नहीं है, ये मैच पर डिपेंड करता है कि कप्तान जो है किससे बॉलिंग करवाना चाहता है डेथ ओवर में। ये कप्तान का सोच होता है दोस्तों, ये हम आप उसको नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कप्तान जो है अगर उसका मन है कि वो कप्तान भी जो है दोस्तों पिच रिपोर्ट को देखकर ही वहाँ पर जो है डेथ ओवर में बॉलर को लगाता है, ठीक है। तो आप देख लीजिए दोस्तों जो भी डेथ बॉलर है, मुझे लगता है कि आप 110% जो है आप फास्टर को सिलेक्ट करिए जो भी डेथ ओवर में बॉलिंग करेगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। अब मैं आपको इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं बता सकता हूँ। अगर और डेथ ओवर के बारे में दोस्तों आपको भी ज़्यादा जानकारी है तो आप कमेंट करके मुझे बताएं, ठीक है, ताकि मैं भी जान सकूँ दोस्तों कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में मैंने जो बताया है अभी तक, ठीक है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जो भी फास्टर बॉलर है आप उसी को ज़्यादातर डेथ ओवर में रखिए। और सबसे पहले आप पिच रिपोर्ट ज़रूर देखिए कि ये पिच रिपोर्ट में फास्टर बॉलर पिच रिपोर्ट है या फिर स्पिनर का, इन दोनों में से जिसको ज़्यादा सपोर्ट करता है आप उसको जो है डेथ ओवर बॉलर सेलेक्ट करके आप उसको कैप्टन वाइस कैप्टनशिप दे सकते हैं। और डेथ ओवर में दोस्तों विकेट लेने की संभावना कुछ ज़्यादा ही रहता है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना, और आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।